हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel the mathematician show में। उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, इससे पहले वीडियो में मैंने पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्ज़ाम MANUU के बारे में बताया था। और इस वीडियो में मैं physical science MANUU B.Ed जो है फिजिकल साइंस से, उसके एंट्रेंस के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं आपको बताने वाला हूँ। पिछले क्लास में जो मैंने MANUU पॉलिटेक्निक एंट्रेंस के बारे में बताया था, उसमें मेन जो सबसे ज़रूरी जो एक बात बताया था कि किस बच्चे का कितना Rank आने पे Darbhanga में Admission हो जाएगा और उसको डिज़ायर्ड इंजीनियरिंग वाला फील्ड मिल जाएगा जो उसने फर्स्ट प्रेफरेंस दिया होगा। तो मैंने बताया था कि 251 Rank जिसका होगा उसका Darbhanga में Admission हो जाएगा, चाहे वो किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करता हो। और उस बच्चे ने फर्स्ट प्रेफरेंस जो भी दिया होगा जिस भी इंजीनियरिंग के लिए, मतलब कि सिविल इंजीनियरिंग है या फिर कंप्यूटर साइंस है, तो जिसमें भी दिया होगा उसमें उसका Admission होगा। और फर्स्ट प्रोविजनल लिस्ट जो है आ चुका है डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग का, और उसमें ये बात बिल्कुल सच साबित हुआ है। और 251 Rank तक हर बच्चे को, जो बच्चे ने यहाँ फर्स्ट प्रेफरेंस Darbhanga दिया था उसको अलॉट हो चुका है, और जो डिज़ायर्ड उसका इंजीनियरिंग फील्ड था वो भी अलॉट हो चुका है। और 251 नहीं बल्कि उससे ज़्यादा जाके 350 तक है ना। तो मैंने पहले उसमें भी बताया था कि जो स्पेशल कैटेगरी से बिलोंग करेगा वो सबको इसमें जोड़ा जाएगा। तो 350 Rank जिसका है या उससे कम है उसको अलॉट हो चुका है सीट। खैर, आते हैं आज के इस वीडियो पे। इसमें मैं आपको फिजिकल साइंस से रिलेटेड फैक्ट्स, पांच फैक्ट्स बताऊंगा। पहला कि हर सेंटर से कितने बच्चे ने एंट्रेंस Exam दिया है, दूसरा कि कितने बच्चे एब्सेंट रहे हैं, तीसरा कितने Rank पे कौन सा सेंटर मिल जाएगा, उसके बाद चौथा कितने Rank वाले का First List में नाम आएगा प्रोविजनल लिस्ट में Darbhanga में, और लास्ट कितने Rank पर Darbhanga में Admission हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो manuu b.ed physical science में Admission के लिए हर सेंटर से कितने बच्चों ने Exam दिया है ये हम लोग पहले जान लेते हैं। आप लोग को पता है टोटल 18 सेंटर हैं जहां एंट्रेंस Exam होता है, और टोटल 12 राज्य और दिल्ली एनसीआर एक मिला के 13 यहाँ सेंटर्स हैं एग्ज़ाम्स के। तो आसनसोल में 13 और उसके बाद औरंगाबाद, यहाँ इस सेंटर से कोई बच्चा Exam नहीं दिया है। उसके बाद आजमगढ़, आजमगढ़ सेंटर से एक बच्चा Exam दिया है। उसके बाद बेंगलुरु, बेंगलुरु में ज़ीरो बच्चा, यानी इस सेंटर से भी कोई Exam नहीं दिया है। भोपाल, भोपाल में भी कोई भी Exam नहीं दिया है इस सेंटर से। उसके बाद बीदर सेंटर से भी कोई भी Exam नहीं दिया है बच्चे। उसके बाद कटक उड़ीसा है ना, इस सेंटर से एक बच्चा Exam दिया है। उसके बाद है Darbhanga, Darbhanga में तिहत्तर बच्चे ने Exam दिया है। सबसे ज़्यादा बच्चे यहीं से Exam दिए हैं Darbhanga सेंटर से, और सोलह एबसेंट रहे।
दिल्ली एनसीआर में दो बच्चे एबसेंट रहा और तीन बच्चे ने इस सेंटर से Exam दिया है। उसके बाद हैदराबाद, इस सेंटर से सात बच्चे ने Exam दिया है। किशनगंज सात बच्चे एबसेंट रहे और सोलह बच्चे ने इस सेंटर से Exam दिया है। जम्मू जम्मू जो सेंटर है वहाँ से कोई भी नहीं है और कड़प्पा यहाँ भी किसी ने भी इस सेंटर से Exam नहीं दिया है। उसके बाद आते हैं लखनऊ। लखनऊ से एक बच्चे ने Exam दिया इस सेंटर से। उसके बाद नूह नूह सेंटर से कोई भी बच्चे ने Exam नहीं दिया है। पटना सेंटर सबसे ज़्यादा दूसरे नंबर पे बच्चे जो है यहाँ से Exam दिए हैं। पटना सेंटर से सड़सठ बच्चे ने Exam दिया है और सत्रह बच्चे जो है एबसेंट रहे हैं। उसके बाद रांची रांची से तीन बच्चे ने Exam दिया, एक एबसेंट रहा और संबल और श्रीनगर इन दोनों सेंटर से भी कोई भी Exam नहीं दिया है। तो टोटल हर सेंटर के बारे में हमने जान लिया कि हर सेंटर से कितने बच्चों ने Exam दिया है। अब हम लोग स्टेट वाइज जान लेते हैं कि कितने बच्चों ने किस किस स्टेट से Exam दिया है। इससे क्या होगा, पता चल जाएगा कि कितने Rank पे किसका सिलेक्शन हो जाएगा कौन से सेंटर पे। तो स्टेट वाइज में झारखंड, ठीक है, झारखंड से तीन बच्चा Exam दिया है, ठीक है। उसके बाद दिल्ली एनसीआर, यहाँ से भी तीन कैंडिडेट हैं। उड़ीसा, यहाँ से एक कैंडिडेट हैं। उसके बाद हैदराबाद तेलंगाना, ठीक है, यहाँ से सात कैंडिडेट ने एंट्रेंस Exam दिया है। उसके बाद आते हैं डीबीजी बिहार, Darbhanga बिहार, ठीक है, 156 बच्चे ने एंट्रेंस Exam दिया है। उसके पास मध्य प्रदेश, इस स्टेट से कोई भी बच्चा एंट्रेंस Exam नहीं दिया। और वेस्ट बंगाल, यहाँ से तेरह बच्चे एंट्रेंस Exam दिए हैं। उसके बाद आइए जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है, यहाँ से भी कोई भी एंट्रेंस Exam नहीं दिए हैं। उसके बाद है यूपी, यूपी से दो बच्चे ने एंट्रेंस Exam दिया है। महाराष्ट्र कोई भी नहीं, कर्नाटक कोई भी नहीं, हरियाणा कोई भी नहीं, ठीक है। तो टोटल स्टेट वाइज मैंने आपको बता दिया कि किस स्टेट से कितने बच्चे ने एंट्रेंस Exam दिया है। इससे क्या होगा, इससे हम लोग अब पता लगाएंगे कि किसका Admission हो जाएगा और कितने Rank आने पे हो जाएगा। देखिए कि ये जो तेलंगाना है यानी हैदराबाद, ठीक है, जहाँ Admission होगा आपका, तो वहाँ टोटल सीट है नाइनटीन, ठीक है, फिजिकल साइंस में, और बच्चे हैं सिर्फ सात, तो यहाँ तो आसानी से हो जाएगा एडमिशन। जिस भी बच्चे ने इसको, इस सेंटर को चुना होगा फर्स्ट फर्स्ट प्रायोरिटी में, तो उसका एडमिशन आसानी से हो जाएगा, चाहे उसका कितना भी रैंक हो, उससे कोई मतलब नहीं है। उसके बाद मध्य प्रदेश में भी उन्नीस सीट है, कोई एग्ज़ाम नहीं दिया है, तो अगल बगल के राज्य सबका जो है सो एडमिशन यहाँ हो जाएगा। वेस्ट बंगाल में भी उन्नीस सीट है और सिर्फ तेरह बच्चे ने Exam दिया है, तो उन सभी का भी आसानी से कितना रैंक भी आए एडमिशन हो जाना है। उसके बाद आते हैं श्रीनगर, नौ सीट है, कोई भी एग्ज़ाम नहीं दिया है, तो अगल बगल नहीं बल्कि दूर दूर के राज्य के बच्चों को वहाँ भेज दिया जाएगा, क्योंकि वहाँ कोई है ही नहीं। उसके बाद यूपी, दो बच्चे हैं और टोटल सीट्स नौ है वहाँ, तो यहाँ भी आसानी से इन दोनों बच्चों का एडमिशन हो जाएगा, चाहे उनका कितना भी रैंक रहे, ठीक है। और उसके साथ साथ बिहार से बच्चे वहाँ जा सकते हैं या मध्य प्रदेश से भी जा सकते हैं। उसके बाद महाराष्ट्र, यहाँ भी नौ सीट है, कोई बच्चा नहीं है, ठीक है। यहाँ भी नौ सीट है कर्नाटक में और कोई भी बच्चा नहीं है, और हरियाणा में भी नौ सीट है, कोई भी बच्चा नहीं है। तो आप देख लीजिए। अच्छा, एक बिहार का छूट गया, बिहार में टोटल कितना है, उन्नीस सीट यहाँ भी है, ठीक है। तो बिहार को छोड़ के बाकी किसी भी जगह जो है भीड़ नहीं है, है ना। तो वहाँ के बच्चों का चाहे रैंक कितना भी हो और फर्स्ट प्रेफरेंस वो अगर दिए होंगे, ठीक है, तो आसानी से उनका एडमिशन उस जगह हो जाएगा, ठीक है। चाहे हरियाणा हो, कर्नाटक हो, महाराष्ट्र हो, यूपी हो, जम्मू कश्मीर हो, वेस्ट बंगाल, एमपी, बिहार या तेलंगाना, कहीं भी। बिहार में क्या है, एक सौ छप्पन बच्चे ने Exam दिया है और उन्नीस सीट है बस, ठीक है। तो अब हम लोग जान लेते हैं कि बिहार में कितने रैंक आने पर First List में नाम आ जाएगा और उनका एडमिशन Darbhanga में हो जाएगा। तो अब हम लोग जान लेते हैं कि Darbhanga में एडमिशन कितने रैंक पे हो जाएगा कंफर्म एकदम, ठीक है, और फर्स्ट प्रोविजनल लिस्ट में नाम आ जाएगा। देखिए, अगर आपका रैंक 25, गौर से सुनिएगा, यहाँ आप सोच रहे होंगे उन्नीस सीट है, ठीक है, तो अगर आपका रैंक 25 यानी 25 या उससे कम है तो आपका एडमिशन आसानी से Darbhanga में हो जाएगा, First List में आपका नाम आ जाएगा, फर्स्ट प्रोविजनल लिस्ट में आपका नाम आएगा अगर आपका रैंक 25 या उससे कम है। आप सोच रहे होंगे कि 19 सीट है, 25 ही रैंक मैं बता रहा हूँ, तो मैं आपको बता दूँ कि 2019 में हमारे एक साथी थे, उनका रैंक ट्वेंटी टू था, ठीक है, और उनका एडमिशन नहीं हो पाया था Darbhanga, ठीक है, हालांकि फर्स्ट नहीं बल्कि सेकेंड थर्ड लिस्ट तक उनका Darbhanga में नहीं हो पाया, ठीक, और जनरल कैटेगरी से आते थे। और मैं बता रहा हूँ आपको कि 25 या उससे कम रैंक है, आप किसी भी कैटेगरी से हो, है ना, उससे फ़र्क नहीं पड़ता, 25 या उससे कम रैंक होगा तो आपका Admission Darbhanga में हो जाएगा, First List में आपका नाम आ जाएगा। अब इससे ज़्यादा अगर जिसका होगा, ठीक है, उसका भी नाम आ सकता है अगर वो स्पेशल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, ठीक है, स्पेशल कैटेगरी प्लस दो दो कैटेगरी अगर एक साथ हो उनके साथ, जैसे कि OBC women, EWS women, ठीक है, PWD, PWD होगा, उससे आगे भी रैंक होगा तो उनका आ सकता है नाम, या फिर PWD प्लस EWS, ठीक है, तो इस तरह के कैंडिडेट का नाम आ सकता है फर्स्ट प्रोविजनल लिस्ट में। लेकिन 25 जिसका भी है रैंक, है ना, या उससे कम है तो उसका नाम आएगा ही आएगा। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव और हेल्पफुल लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने साथी स्टूडेंट्स के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें ताकि उनका भी कन्फ्यूज़न दूर हो सके। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। Thanks for watching.